فر Zombies, Welcome to my Channel, महिला तुफान मेरी जितनी भी सखया है, सहेलियां है जितनी भी सखया सहेलियां जो शाधिशुदा है और जो कुआरी हैं, उनकी लिए आज की मेरी वीडियो है मेरी वीडियो में सुहाग से जूरी एक महत्पुन जानकारी आज दूँँगी बिच्या बिच्या जो है पती की निशानी माना जाता है और शुहाग का एक प्रतीक है साधी के बाद जो है बिच्या पहनने का एक विशिस नियम है और बिच्या जो है पती की शमरिधी का कारण भी बनता है और पती की गरीबी का कारण भी बनता है इसलिए बिच्छिया से जूरी जानकारी हर शाधिशुदा सुहागिन इश्ट्रियों को होना चाहिए और कुमारी लड़कियों को भी होना चाहिए कि बिच्छिया से जूरी जानकारी उन्हें भी कि उन्हें बिच्छिया पहनी चाहिए या नहीं पहनी चाहिए बिच्छया कितनी संख्या में पहननी चाहिए और किस तरह की बिच्छया पहनने से पती गरीबी के सिकार होते हैं और किस तरह की बिच्छया और किस तरह से पहनने से पती की शम्रिधी का कारण माना जाता है कितनी शंख्या में और किस दिन हमें नहीं बिच्छिया पहननी चाहिए और किस टाइब की बिच्छिया पहनने चाहिए तो इस वीडियो में आपको बिच्छिया से जुरी संपुन जानकरी बिलेगी तो वीडियो में आप सुरू से अंतक बने रहेगी तो चलिए आज की वीडियो हम शुरू करते हैं तो पहला पॉइंट से की बिच्छिया जो है पती की निशानी है और बिच्छिया ही जो एक मात्र ऐसा गहना है जो साधी से पहले कुवारी लड़कियों को नहीं पहननी चाहिए पाप लगता है और शाधी शुदा महिलाओं को बिच्छिया पहनना जरूरी है उन्हें पैरों में पायल पहने या न पहने बिच्छिया जरूर पहनना चाहिए क्योंकि ये पती की निशानी माना जाता है और शादी के बाद बिच्छिया पहनना पती की शमरिधी के लिए बहुत ही शुब माना जाता है और आपके रिस्ते के लिए भी और बिच्छिया पहनने से क्या होता है कि बिच्छिया में शूरी और चंदरदेव की किरपा रहती है और वो किरपा आपके रिष्टों में भी पढ़ती है इसलिए बिच्छिया आप जरूर धारन करें बिच्षya कितनी संख्या में पैरों में पहनें तो ऐसे तो इंगठे के बगलवाली उंगली में आप जरू質 पहन सकती हैं यो यो पाँच्छन का पैरों इसी है अनुघध्या में पहन्गा में आपको पहनी चाहिए तो वाली प्राइब का ना जाता है χुंग्रु वाली बिश्या हो गिरी थीली प्रतीक वास पीज्वित टूटी बिश्या थोड़ी सी तूट गई है, डेमेज हो गई है, पुरानी होगी, फिर भी हम पैरों में पहने हैं, ध्यानी नहीं दे रहे हैं, तो नहीं, आपको चम चमाती हुई बिच्चिया पहनी चाहिए, ऐसा समझ लेजे कि जितनी आपकी बिच्चिया चम चमाएगी, आपके पती का जो पहनी पुरानी बिच्चिया कैसे उतारनी हैं, तो देखी, नहीं बिच्चिया पहनने के लिए आप पुरानी बिच्चिया को सटा कर रखे, उसके बाद आप पुरानी बिच्चिया को उतारे, और तुरंत नहीं बिच्चिया को चढ़ा ले, अपने पैरों में पहन ले, इ बहुत ही अशुब माना जाता है और हमें सोने अगर आपकी विच्छेया में थोरटीस सोने का अन्सो игр या आपके पाइल में भी तो ये भी गलत माणा जाता है क्योंकि शोने में लच्मी माता अकुवेर भगवान का निवास वास माना जाता है तो अगर पैर की विच्छिया में सोने का अंसो तो आप वैसी विच्छिया कभी न पहने अच्छा है पायल भी आपको नहीं पहना चाहिए क्योंकि इसे घोर पाप माना जाता है इसे लश्मी माता तुरंत रुष्ट हो जाती है अकुर वेर देवता भी नराज हो जाते हैं त पति में प्रगरीबी आै या गलत प्रबावण परे तो थोड़ी सी इन चोड़ी बातों क capturing चाहिए इस पिच्छिया हमें किस दिन पहनना चाहिए या पूरानी बिच्छिया का हम क्या करें तो पूरानी बिच्छिया को आप Sambhal कर रख सकती है और हमेसा दियान रखके चां नमने पिष्जा पर्ती किसे रुक्र को तो परतीक हैं, और हमेशी हम आप पति पतनीी क्लिए विचिया प हसले, जो किसे निजाने सब्सक्राइब्स आप प्या प्रजावें को चैंज सब्सक्राइब्स तो चेंज़ करके आप दूसरी बिचिया भी ले सकते हैं. अब है कि आपको बिचिया नई बिचिया किस दिन पहननी है, तो आपको नहां धोगे पुजा घर में बिचिया रहकर, पुजा बिचिया का अप कर दें, थोड़ सा सिंदूर अच्छा लगा दें, पूजा कर दे उसके बाद आपको संडे को पहनना है इत्वार के दिन पहनना है बिचिया नई बिचिया और नई चूरी भी आपको संडे को पहननी चाहिए बहुरा ही सुब माना जाता है लेकिन याद रखे मंगलवार के दिन मंगलवार को कभी भी आपको नई बिचिया या नहीं चूरी नहीं पहननी है, इस बात का आप खास थ्यान रखें, बिच्छिया पहनने के फाइदे क्या है, तो next points में बताऊंगी कि बिच्छिया पहनने से क्या होता है, अगर अच्छी तरीके से घुंगरो वाली चांदी की ही बिच्छिया पैरों में पहनने, तो धार्मिक मानिता होगी, सुक्सम्रिध्धी का राज भी चिपा है बिच्छिया में, बहुत सरे लोग बिच्छिया को बिच्छिवा भी कहते हैं, लेकिन हमारे हैं हिंदु धर्में हम बिच्छिया ही कहते हैं, तो बिच्छिया पहनने के क्या फाइदे हैं, तो मानसिक तनाव, जो अच्छा महसूस करती है, चहरा हमें साच चमकता रहता है, उन्हें जादे परशानी नहीं होती है, और संतान अगर गर्वती हैं, तो संतान फली भूत होते हैं, बिच्छिया पहनने से संतान पे भी असर जाता है, इस बात का भी आपको ध्यान रखना है, ब्लड सर्कुलेशन भी ठीक रहता है, तो साइन्स के अनुसर विज्ञान के अनुसर भी बिच्छिया पहनने के अनेक फायदे है, इसे हमारा स्वास्त अच्छा रहता है, हम चुस्त तुरुस्त रहते हैं, तो इस तरह से बिच्छिया पहनने से धार्मिक फायदा भी है, कि पती की शम्रेदी क राज बिच्या में चुपा है, पती धनवान होता है, अगर सही तरीके से पत्नी बिच्या पहنتी है तो और अगर पत्नी धीली बिच्या पहنتी है तो पती की गरीवी शुरू हो जाती है तो बिच्छा से जुरी जानकारी आप लोगों को आश्या करती हूँ अच्छी लगी हो अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें शियर करें कॉमेंट करें में चैनल पर नया हैं तो सब्सक्राइब करें और हमेशा नई ब भारन के रहें और अपने पती की किश्मत को चंप कहते रहते हैं थैंक्स पर आच में वीडियो जैहिन जै भारत